रायबरेली में कांग्रेस नेता rahul gandhi के सामने भारतीय जनता पार्टी ने dinesh pratap singh को प्रत्याशी बनाया है। वहीं इस चुनाव में स्थानीय नेताओं के समर्थन पर सवाल उठने खड़े हो गए हैं। बीजेपी नेता दिनेश सिंह के नामांकन सभा में भारतीय जनता पार्टी ने भले ही अपने बड़े नेता डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक को शामिल करा के बड़ा संदेश देने की कोशिश और नामांकन में बड़ी रैली की। हालांकि दिनेश सिंह के नामांकन से लेकर चुनाव प्रचार तक में अभी तक रायबरेली से विधायक अदिति सिंह चुनाव प्रचार में कहीं भी दिखाई नहीं दी। अदिति सिंह का कहीं भी शामिल न होना रायबरेली के राजनीतिक गलियारों में तमाम सवाल खड़े कर रहा है। रायबरेली से बीजेपी विधायक अदिति सिंह को चुनाव प्रचार में ना दिखने पर रायबरेली के लोगों से लेकर रायबरेली के राजनीतिक गलियारों में उनके नाराजगी की चर्चा शुरू हो गई है। वहीं अदिति सिंह द्वारा सोशल मीडिया में अपने पिता के साथ एक फोटो डालते हुए लिखा कि उसूलों के साथ कोई समझौता नहीं, भी एक अलग संदेश दे रहा है। दरअसल अदिति सिंह के ऊपर 2019 में एक हमला हुआ था, जिसमें अदिति ने आरोप लगाया था कि वो हमला दिनेश सिंह के भाई अवधेश सिंह ने कराया है। ये बात 14 मई 2019 की है, जब तत्कालीन जिला पंचायत अध्यक्ष अवधेश सिंह के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर हो रही वोटिंग में अदिति सिंह अपने समर्थकों के साथ गई थी। उस समय उनके काफिले पर हरचंदपुर थाना क्षेत्र के मोदी स्कूल के पास पथराव और फायरिंग हुई थी। अदिति सिंह पर हुए इस हमले का आरोप उन्होंने अवधेश सिंह के ऊपर ही लगाया गया था। इस घटना के दौरान दिनेश सिंह बीजेपी में आ चुके थे और अदिति तब कांग्रेस के टिकट पर विधायक थी। फिर साल 2022 के चुनाव में अदिति भाजपा में आ चुकी हैं और इस कारण काफी कुछ परिस्थितियां बदल चुकी हैं। उन्होंने कहा कि राजनीति में अपना वजूद बनाए रखना भी बेहद अहम है और इस कारण राजनीतिक परिस्थितियां समझते हुए और नफा नुकसान नापते हुए अपना कदम रखेंगी, जिससे उनका वजूद भी बना रहे और अगर राजनीति में कुछ परिस्थिति बदले तो उसमें भी उन्हें कोई बड़ा नुकसान न झेलना पड़े। बता दें कि रायबरेली सीट को कांग्रेस का गढ़ माना जाता है और अब इस चुनाव में सोनिया गांधी के राज्यसभा जाने के बाद rahul gandhi इस सीट से उम्मीदवार है। बता दें कि रायबरेली सीट पर पांचवें चरण में 20 मई को वोटिंग होगी।